Hello guys, welcome to EDUANKURAN. मैं हूं आपका दोस्त अश्विनी कुमार और आज का वीडियो jharkhand के जो भूमि संबंधी कानून हैं उस पर वीडियो की एक सीरीज लेकर मैं आपके सामने आ रहा हूं। CNT Act और एसपीटी एक्ट से प्रायः questions Jharkhand specific competitive examinations में देखे जाते हैं। छोटानागपुर tenancy act और Santhal Pargana tenancy act. JPSC paper two 2016 में तो इससे लगभग 10 प्रश्न पूछे गए थे। तो आज के वीडियो में मैं CNT Act 1908 को MCQ के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। यह CNT Act 1908 का पहला सेट है। छोटा नागपुर में भूमि संबंधी कानूनों का आरंभ कब से माना जाता है? तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए 1764, ऑप्शन बी 1765, ऑप्शन सी अठारह या फिर ऑप्शन डी 1903। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1765 ईस्वी। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। 1765 ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था, ठीक है। पहले हुआ था पलासी का युद्ध, बाद में हुआ था बक्सर का युद्ध। तो 1765 ईस्वी में बक्सर का युद्ध हुआ था और इसके परिणाम स्वरूप पश्चिम बंगाल, बिहार, jharkhand, उड़ीसा और आज का बांग्लादेश का जो दीवानी और राजस्व का जो अधिकार था वो अंग्रेज कंपनी के हाथ में चला गया था, ठीक है। और इसी के उपरांत छोटा नागपुर में भूमि संबंधी कानूनों का आरंभ हुआ। तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छोटा नागपुर में सर्वप्रथम सर्वे का कार्य कब प्रारंभ हुआ? तो आपके ऑप्शंस हैं 1879, आपके ऑप्शंस हैं 1879, 1897, 1902 या फिर 1903। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1902, 1902 ईस्वी में छोटा नागपुर में सर्वप्रथम सर्वे का कार्य प्रारंभ हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 का ब्लूप्रिंट किसने तैयार किया? तो आपके ऑप्शंस हैं option A John H Hoffman ने, ऑप्शन बी फादर कामिल बुल्के ने, ऑप्शन सी रखाल दास हल्दर ने या फिर ऑप्शन डी थॉमस विल्किंसन ने। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A John H Hoffman ने। तो जॉन एच हॉफमैन ने CNT Act 1908 का ब्लूप्रिंट तैयार किया। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 का जो प्रारूप है वो किसने तैयार किया था? तो जॉन एच हॉफमैन ने तैयार किया था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 किस तिथि को लागू किया गया था? तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए 8 नवंबर 1908, ऑप्शन बी 11 नवंबर 1908, ऑप्शन सी 11 दिसंबर 1908 या फिर ऑप्शन डी 15 नवंबर 1908। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 11 नवंबर 1908। तो छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम जो लागू हुआ था वो 11 नवंबर की तिथि थी, 11 नवंबर 1908। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 में कुल कितनी धाराएं हैं? तो आपके ऑप्शंस हैं option A 111, option B 221, option C 269 या फिर ऑप्शन डी 271। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 271, 271 धाराएं हैं। आइए इसके कुछ डिटेल्स। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 में कुल 19 अध्याय एवं 271 धाराएं हैं, 19 चैप्टर्स हैं और 271 धाराएं हैं। इसका ब्लूप्रिंट किसने तैयार किया था? तो जॉन एच हॉफमैन ने तैयार किया था। इस अधिनियम को भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 की धारा 5 के अधीन गवर्नर जनरल की मंजूरी से अधिनियमित किया गया और 11 नवंबर 1908 को लागू कर दिया गया था। ठीक है, तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम बनाने से पूर्व छोटा नागपुर का जत्था तैयार किया गया था। इस सेटलमेंट में कुल कितने रुपए खर्च हुए थे? तो इसका करेक्ट आपके ऑप्शंस हैं option A 19 lakhs, option B 22 lakhs, option C 16 lakhs या फिर ऑप्शन डी 27 लैक्स। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 16 लैक्स। तो छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम बनाने से पहले जो इसका जो जत्था तैयार किया गया था तो वो सब की पूरी तैयारी के लिए 16 लाख रुपए खर्च किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम बनाने से पूर्व प्रथम वर्ष का सर्वे क्या कहलाता है? तो आपके ऑप्शंस हैं option A cadastral survey, option B traverse survey, option C Bhuinhari survey या फिर ऑप्शन डी खूटकट्टी सर्वे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option B traverse survey. CNT act जो बन रहा था उससे पहले जो प्रथम वर्ष का जो सर्वे था उसको ट्रावर्स सर्वे कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो आपके ऑप्शंस हैं छोटा नागपुर की भूमि के संरक्षण के लिए ये अधिनियम बनाया गया, ऑप्शन बी मुंडारी, खूटकट्टी, भूइहर, कोड़कर आदि की जमीन की रक्षा के लिए ये अधिनियम बनाया गया, ऑप्शन सी यह कानून मुंडाओं के खूटकट्टी, उराओं के भूइहरी तथा सदानों की कोड़कर भूमि की रक्षा के लिए बनाए गए थे, या फिर ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। अच्छा, ऑप्शन नंबर सी जो है उससे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस भी निकल सकते हैं, जैसे कि मुंडाओं की जो जमीन है उसको खूंटकत्ती कहा जाता है, उराओं की जमीन उसके भूइहरी कहा जाता है और सदानों की जो जमीन है उसको कोड़कर भूमि कहा जाता है। ठीक है, तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कैडस्ट्रल सर्वे क्या था? तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए सरकारी भूमि का survey, option B CNT act के पूर्व प्रथम वर्ष का survey, option C CNT act के पूर्व दूसरे वर्ष का सर्वे या फिर ऑप्शन डी सरकारी भूमि को चिन्हित करने का सर्वे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सीएनटी एक्ट के पूर्व दूसरे वर्ष का जो सर्वे था उसे कैडस्ट्रल सर्वे कहा गया था। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 jharkhand के कितने प्रमंडलों में लागू है? तो आपके ऑप्शंस हैं option A one, option B two, option C four या फिर ऑप्शन डी फाइव। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फोर। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम जो है 1908 jharkhand के चार प्रमंडलों उत्तरी छोटानागपुर, दक्षिणी छोटानागपुर, पलामू और कोल्हान प्रमंडल में लागू है। आपको पता है कि jharkhand पांच प्रमंडलों में बटा हुआ है, उत्तरी छोटानागपुर, दक्षिणी छोटानागपुर, पलामू और कोल्हान और संथाल परगना, ये पांच प्रमंडल हैं। तो छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम जो है वो चार प्रमंडलों में लागू है। ठीक है, ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 jharkhand के कितने जिलों में लागू है? तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए 18 जिलों में, ऑप्शन बी 22 जिलों में, ऑप्शन सी 24 जिलों में या फिर ऑप्शन डी 15 जिलों में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 18 जिलों में। CNT ACT 1908 जो है वो 18 जिलों में, jharkhand के 18 जिलों में लागू है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 अधिनियम की धारा 49 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो आइए ऑप्शंस को देखते हैं। ऑप्शन ए, अधिनियम के तहत सरकार की ओर से सिर्फ उद्योग और खनन कार्यों के लिए ही जमीन ली जा सकती थी। ऑप्शन बी, 2016 के संशोधित एक्ट के तहत अब सरकार उद्योग और खनन कार्यों के अलावा आधारभूत संरचना, रेल परियोजना, कॉलेज, ट्रांसमिशन लाइन आदि कार्यों के लिए भी जमीन ले सकेगी। ऑप्शन सी केवल ए या फिर option D A and B both, दोनों। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D A and B दोनों। सीएनटी एक्ट की धारा 49 के अकॉर्डिंग जो है वो सरकार जो है उद्योग और खनन कार्यों के अलावा रेल परियोजना, कॉलेज, ट्रांसमिशन लाइन के लिए भी जमीन ले सकती है। ठीक है, संशोधन कब हुआ है? 2016 में हुआ है। तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। CNT ACT छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 71 के के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो आइए ऑप्शंस हैं। इस धारा के तहत SAR scheduled area regulation code से कंपनसेशन के सहारे आदिवासियों की जमीन गैर आदिवासियों को हस्तांतरित की जाती थी। ये आपका ऑप्शन ए है। ऑप्शन बी क्या बोल रहा है? 2016 के संशोधित एक्ट के अंतर्गत अब कंपनसेशन के सहारे आदिवासियों की जमीन गैर आदिवासियों को हस्तांतरित नहीं की जा सकेगी। साथ ही एसएआर।
शेड्यूल्ड एरिया रेगुलेशन कोर्ट में जमीन वापसी के मुकदमे दायर होंगे। ठीक है, ऑप्शन सी क्या बोल रहा है, ए और बी दोनों, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। ठीक है, तो इस धारा के तहत क्या बोल रहा है कि CNT ACT 1908 की धारा इकहत्तर के तहत SAR scheduled area court में आदिवासियों की जमीन जो है वो गैर आदिवासियों को हस्तांतरित की जाती थी, ये पहले था। लेकिन 2016 के संशोधित एक्ट के अनुसार अब कंपेंसेशन के सहारे आदिवासियों की जमीन जो है वो गैर आदिवासियों को हस्तांतरित नहीं की जा सकेगी। ठीक है, और साथ ही शेड्यूल्ड एरिया रेगुलेशन कोर्ट में जमीन वापसी के मुकदमे भी दायर होंगे। ठीक है, तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के अनुसार काश्तकारों के वर्ग का उपबंध किस धारा के अंतर्गत किया गया है? ठीक है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस आने के चांसेस ज्यादा हैं। काश्तकारों के वर्ग का उपबंध किस धारा के अंतर्गत किया गया है? तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए धारा चार, ऑप्शन बी धारा पांच, ऑप्शन सी धारा ग्यारह या फिर ऑप्शन डी धारा छह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा धारा चार। तो CNT ACT 1908 के अनुसार काश्तकारों के वर्ग, डिवीजन ऑफ द काश्तकार जो किया गया है वो किस धारा में है? तो धारा चार में है। इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। धारा चार में काश्तकारों का वर्ग बतलाया गया है, धारा पांच में भूधारकों का वर्ग बताया गया है, धारा छह में रैयत का अर्थ, डेफिनेशन ऑफ रैयत बतलाया गया है और धारा ग्यारह में भूधृति के कतिपय अंतरण का रजिस्ट्रीकरण के बारे में बतलाया गया है। तो ये है इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 के अनुसार किसी अधिभोग जोत के लगान की वृद्धि के लिए उपायुक्त के पास दिए गए प्रत्येक आवेदन में विनिर्दिष्ट होगा, निर्दिष्ट होगा। क्या निर्दिष्ट होगा? तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए जोत गठित करने वाले भूखंडों के क्षेत्र, स्थिति, स्थानीय नाम, विशेषता और सीमा के विषय में विष्टियां होंगी। ये ऑप्शन ए है। ऑप्शन बी बोल रहा है भूमि में तत्समान वर्गों के लिए ग्राम में सामान्यतः विद्यमान दरें। ऑप्शन सी वे दरें जिनका आवेदक दावा करना चाहता हो, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। CNT ACT 1908 के अनुसार अगर टैक्स में वृद्धि के लिए उपायुक्त के पास कोई आवेदन देना है आपका लगान की वृद्धि के लिए, तो उसके लिए जोत गठित करने वाले भूखंडों का जो क्षेत्र है वो किस जगह पे है, उसकी स्थिति, उसका स्थानीय नाम क्या है, उसका विशेषता क्या है, उसके सीमा के बराबर बारे में सारी जानकारियां उपायुक्त के पास आपको देनी होंगी। ठीक है, तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स, और वे दरें जिनका आवेदक दावा करना चाहता हूं उसका भी डिटेल्स आपको देना पड़ेगा। ये टैक्सेशन से रिलेटेड है। ठीक है, तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम CNT ACT 1908 के अनुसार विधि विरुद्ध बेदखल किए गए काश्तकारों को कब्जे में प्रतिस्थापित करने की शक्ति किसमें है? ठीक है, किसी को भी अगर उसके जमीन से बेदखल कर दिया गया है, मतलब कि बाय फोर्सफुली या फिर कुछ भी विधि जो नियम कानून के विरुद्ध अगर किसी को बेदखल कर दिया गया है तो उसको फिर से उसकी जमीन वापस दिलाने की शक्ति किसमें है? तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए आयुक्त, ऑप्शन बी उपायुक्त, ऑप्शन सी अनुमंडल पदाधिकारी या फिर ऑप्शन डी राज्य सरकार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उपायुक्त। तो उपायुक्त के पास ये पावर है कि आप अगर बेदखल कर दिया गया है आपको आपकी जमीन से, तो आप एक लेटर लिख के दीजिए डिप्टी कलेक्टर को, वो आपको आपकी जमीन अगर सब कुछ तथा संगीत होगा तो वो आपको वापस करा देगा। इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। CNT ACT 1908 की धारा 71 के अनुसार यदि कोई काश्तकार अपनी काश्तकारी या उसके किसी प्रभाग से बेदखल कर दिया जाए तो वह ऐसी बेदखली की तारीख से जिस दिन उसको बेदखल किया गया है उससे एक साल के अंदर, एक वर्ष की कालावधि के भीतर ऐसी काश्तकारी या प्रभाग के कब्जे में प्रतिस्थापित कर दिए जाने की प्रार्थना करते हुए उपायुक्त को आवेदन पेश कर सकेगा। ठीक है, तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। CNT ACT 1908 के अनुसार किसी न्यायालय द्वारा किसी रैयत को उसकी जोत या उसके किसी भाग में अधिकार के विक्रय के लिए क्या करेगा? तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए कोई डिक्री या आदेश पारित किया जा सकता है, ऑप्शन बी कोई डिक्री या आदेश पारित नहीं किया जा सकता है, ऑप्शन सी कोई डिक्री या आदेश पारित किया भी जा सकता है और नहीं भी किया जा सकता है, या फिर ऑप्शन डी इस हेतु कोई स्पष्ट उपबंध नहीं है। तो आपके ऑप्शंस हैं, ये सारे आपके ऑप्शंस हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कोई डिक्री या आदेश पारित नहीं किया जा सकता है। CNT ACT 1908 के अनुसार किसी न्यायालय द्वारा किसी रैयत को उसकी जोत या उसके किसी भाग में अधिकार के विक्रय के लिए किसी भी तरह का आदेश पारित नहीं किया जा सकता है। आइए इसके कुछ डिटेल्स, कौन सी धारा में है ये उपबंध? ये CNT ACT की धारा 47 के अनुसार किसी भी न्यायालय द्वारा किसी रैयत को उसके जोत या उसके किसी भूभाग में विक्रय के अधिकार के लिए ना तो कोई डिक्री या आदेश पारित किया जा सकता है और ना ही ऐसे अधिकार का किसी डिक्री या आदेश का निष्पादन किया जाएगा। ठीक है, यानी आपकी जमीन है तो आप अपनी जमीन को कहीं भी खरीद या बिक्री कर सकते हैं। ठीक है, इसमें न्यायालय हस्तक्षेप नहीं करेगा। ये उपबंध किसमें है? तो धारा 47 में, chhotanagpur tenancy act के धारा 47 में है। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। CNT ACT 1908 के धारा 16 के अनुसार इस अधिनियम के प्रारंभ होने के तुरंत पहले किसी स्थानीय प्रथा के द्वारा किसी भूमि में किसी रैयत का अधिकार हो, उस भूमि पर कितने वर्ष ना तो खेती की हो ना ही उसे धारित किया हो, तब भी उस पर उसका अधिकार बना रहेगा। ये आपका क्वेश्चन है। तो आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए तीन वर्ष, ऑप्शन बी छह वर्ष, ऑप्शन सी पांच वर्ष या फिर ऑप्शन डी बारह वर्ष। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बारह वर्ष। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। CNT ACT 1908 की धारा 16 के अनुसार किसी ऐसे प्रत्येक को जिसे इस अधिनियम के प्रारंभ होने के तुरंत पूर्व किसी अधिनियमित के प्रवर्तन द्वारा या स्थानीय रूढ़ि या प्रथा के द्वारा उस भूमि में इस तथ्य के होने पर भी अधिकार होगा कि उसने उस भूमि पर 12 वर्षों की कालावधि तक न तो खेती की है और न उसे धारित किया है। 12 वर्ष तक अगर आप किसी जमीन को परती छोड़े हुए हैं तो वो आप ही का है, लेकिन 12 वर्षों के बाद कोई और उस पर दखल कर सकता है। इसीलिए CNT ACT 1908 की धारा 16 के अनुसार 12 वर्षों तक आपका आपकी ज़मीन पर कब्जा रहेगा, अगर आप उस पर खेती किए हों या ना किए हों, डजेंट मैटर। ठीक है, तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अधिकार अभिलेख की भूलों की राजस्व अधिकारी द्वारा शुद्धि की जाएगी कैसे? ऑप्शन ए, इसके अंतिम प्रकाशन के प्रमाण पत्र की तारीख में पांच वर्षों के भीतर। ऑप्शन बी, इसके अंतिम प्रकाशन के प्रमाण पत्र की तारीख में एक वर्षों के भीतर। ऑप्शन सी, इसके अंतिम प्रकाशन के प्रमाण पत्र की तारीख में दो वर्षों के भीतर। या फिर ऑप्शन डी, इसके अंतिम प्रकाशन के प्रमाण पत्र की तारीख में तीन वर्षों के भीतर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसके अंतिम प्रकाशन के प्रमाण पत्र की तारीख में पांच वर्षों के भीतर। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। CNT ACT 1908 की धारा 90 के अंतर्गत अधिकार अभिलेख की भूलों की राजस्व अधिकारी द्वारा शुद्धि इसके अंतिम प्रकाशन के प्रमाण पत्र की तारीख से पांच वर्षों के भीतर की जाएगी। मान लीजिए कि कोई भी आपका कोई डॉक्यूमेंट्स है, उसमें बाय मिस्टेक किसी ऑफिसर्स के द्वारा कुछ मिस्टेक, कुछ गलत लिखा गया है बाय मिस्टेक, तो उसकी शुद्धि जिस तारीख का प्रकाशन हुआ है उससे पांच वर्षों के भीतर की जाएगी। ठीक है, तो ये थे इसके कुछ डिटेल्स। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। यह jharkhand के जितने भी अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होने वाले हैं उसके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होने वाला है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए और EDUANKURAN चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।